हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AP GYAN चैनल के न्यूज़ सेक्शन में। तो दोस्तों, भारत ने एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया है जिससे आपको न सिर्फ गर्व होगा बल्कि भारत की एक कमी भी देखी जाती थी और स्पेशली इस रिकॉर्ड से चाइना सकते में है। तो जैसा कि आपको पता है कि पिछले कुछ समय पहले मोदी जी ने शुरू किया था आत्मनिर्भर भारत और उसका नतीजा रिकॉर्ड तोड़ देखा जा रहा है, जबकि इसी अभियान का कुछ लोगों ने काफ़ी मजाक भी उड़ाया था। लेकिन अब इसी नारे के तहत भारत ने चीन को कड़ी टक्कर दी है और चीन सकते में है कि भारत एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरर हब बन चुका है। दरअसल भारत ने एक बहुत बड़ा इतिहास रचते हुए export में ज़बरदस्त वृद्धि हासिल की है और यह वृद्धि 12 परसेंट दस परसेंट नहीं बल्कि 50 से 80 परसेंट तक की वृद्धि देखी गई है और वह भी कोरोना के समय में पहली बार इतनी बड़ी export में वृद्धि हासिल की गई है। जो मैं आपको डेटा बताने वाला हूं उससे आप बिल्कुल चौंक जाएंगे। क्रिसिल इंडिया जो भारत के इंपोर्ट export से रिलेटेड सालाना रिपोर्ट छापती है, उसने लेटेस्ट आंकड़े जारी कर दिए हैं और यह आंकड़े हैरान कर देने वाले हैं। शायद आपको पता हो कि जब कोरोना स्टार्ट हुआ था यानी अप्रैल मंथ में, तब भारत का export लगभग 60 परसेंट तक गिर गया था। लेकिन अभी जो लेटेस्ट आंकड़ा जारी हुआ है उसमें भारत ने चीन को जो export किया सामान उसमें लगभग 78 परसेंट की रिकॉर्ड तोड़ वृद्धि देखी गई है। इसके अलावा मलेशिया में होने वाले export में 75 परसेंट की वृद्धि हुई है। वियतनाम को होने वाले export में 42 परसेंट की वृद्धि हुई है। सिंगापुर के होने वाले export में 36 परसेंट की वृद्धि देखी गई है। तो वहीं पे दक्षिण कोरिया के export में 15 परसेंट की वृद्धि देखी गई है। इसके साथ ही साथ कुछ दूसरी जगहों पे export में मामूली सी गिरावट भी देखी गई है। लेकिन क्रिसिल इंडिया का कहना है कि आने वाले टाइम में export की यह जो राइज है और बढ़ती जाएगी। तो फ्रेंड, यह export में वृद्धि कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर भारत का भी एक परिणाम है और साथ ही साथ यह जवाब उन लोगों को भी है जो यह कहते हैं कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी नहीं है। यह तो अभी एक शुरुआत है, बस सरकार को थोड़ा सा और अग्रेसिवली इसको सपोर्ट करना चाहिए ताकि भारत का export में और इजाफा होगा और कहीं ना कहीं उससे चीन पीछे होगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ हमारा हौसला बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।